हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों, आपको बता दें जो अभी अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां भारत, जापान, दक्षिण कोरिया, एशिया के करीब आखिर क्यों आना चाहता है नाटो, बढ़ने वाली है चीन की बड़ी टेंशन। जी हां दोस्तों, भारत और नाटो से जुड़ी सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है अभी के साथ ही साथ आपको बताएंगे जहां pakistan में होने वाला है बड़ा ही आतंकी हमला। जी हां दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम ने अपने नागरिकों के लिए दे दी है बहुत बड़ी ट्रेवल एडवाइजरी। जी हां दोस्तों, बताएंगे क्या है पूरा मामला, साथ ही साथ बताएंगे जहां मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ने दे दिया है भारत और भारत के हिंदू और अल्पसंख्यकों पर बहुत बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ यूनिफॉर्म सिविल कोड पर असदुद्दीन ओवैसी का अब तक का सबसे बड़ा बयान सुनवाएंगे, आपको सारी जानकारियां बताएंगे, बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारत देश, भारतीय सेना और भारत के संप्रभुता का दिल से समर्थन करते हैं, तो इस वीडियो का भी कर दीजिए लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हाँ, तो बात करते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की, जहां भारत, जापान, दक्षिण कोरिया आखिर एशिया के करीब क्यों आना चाहता है नाटो, बढ़ने वाली है चीन की बड़ी टेंशन। बता दें पिछले साल रशिया की ओर से यूक्रेन पर आक्रमण करने के बाद से नाटो की बैठक और शिखर सम्मेलनों पर पिछले वर्षों की तुलना में काफी अधिक ध्यान दिया जा रहा है। मंगलवार से विलनियस लिथुआनिया में शुरू होने वाले शिखर सम्मेलन के एजेंडे में कई बड़े मुद्दे हैं। बेशक सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा रशिया के खिलाफ चल रहे युद्ध में यूक्रेन को नाटो का भविष्य में सैन्य समर्थन है। विशेष रूप से हथियार वितरण में देरी की खबरों और यूक्रेनियम को क्लस्टर युद्ध सामग्री भेजने के अमेरिका के विवादास्पद फैसले के मद्देनजर सहयोगी दल समूह में यूक्रेन की संभावित सदस्यता पर भी चर्चा करेंगे। यूक्रेन अंततः नाटो में शामिल होने के लिए एक निमंत्रण और एक रोड मैप की मांग कर रहा है, जिसका विशेष रूप से अमेरिका और जर्मनी ने विरोध किया है, क्योंकि एक सक्रिय युद्ध चल रहा है। सदस्य शीत युद्ध के बाद नाटो की सैन्य योजनाओं में पहले बड़े बदलाव और अपने व्यक्तिगत रक्षा खर्च में वृद्धि पर भी सहमत होंगे। नाटो महासचिव जेंस स्टोल्टेनबर्ग अपने जीडीपी का कम से कम दो प्रतिशत रक्षा पर खर्च करने के लिए सभी इकतीस सदस्यों से प्रतिबद्धता की उम्मीद कर रहे हैं, कुछ ऐसा जिसे एक दशक पहले आधार रेखा के बजाय एक आकांक्षा माना जाता था। अन्य जिन आमंत्रितों पर काफी ध्यान दिया जा रहा उनमें एशिया प्रशांत के चार नेता शामिल है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री क्रिस हिपकिंस, जापानी प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा और दक्षिणी कोरियाई राष्ट्रपति यूं सुक येओल। जी हां दोस्तों, जबकि नाटो के एशिया प्रशांत क्षेत्र की तरफ कदम बढ़ाने का प्रयास अभी भी शुरुआती चरण में है, जिनकी हाल के दिनों में कुछ आलोचना हुई है। दोस्तों वहीं भारत की बात करें तो नाटो लगातार कोशिश में लगा हुआ है और पश्चिमी सारे देश मिलकर के भारत को मनाने में लगे हुए हैं कि किसी भी प्रकार से भारत नाटो में बस शामिल हो जाए, खाली भारत हाँ कह दे, एग्रीमेंट साइन कर ले। लेकिन दोस्तों भारत किसी भी कीमत पर नाटो में नहीं शामिल होने वाला, अब तक के व्यवहार से तो यही लग रहा है दोस्तों। और आपको बता दें आखिर जापान, दक्षिण कोरिया जैसे देश, ऑस्ट्रेलिया जैसे देश नाटो में इसीलिए होना चाह रहे हैं दोस्तों, क्योंकि इन सभी का सबसे बड़ा और एक ही दुश्मन है, वो है China.
और उन्हें पता है कि, और ये बात नाटो को भी पता है कि इन देशों को शामिल कर लिया जाएगा तो China पर पश्चिमी देश और एशियाई देश मिलकर के दबाव डाल सकते हैं और China की हेकड़ी निकाल सकते हैं और इसीलिए भारत को भी शामिल करने की कोशिश की जा रही है। और इसीलिए लगातार ये देखा जा रहा है कि भारत के साथ अमेरिका लगातार अपने रिश्तों को घनिष्ठ करने की कोशिश कर रहा है और रशिया से भी ज़्यादा मज़बूत बनाने की कोशिश कर रहा है। हालाँकि ऐसा हो नहीं पाएगा, वो अलग बात है। बहरहाल सबसे बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर हमने आपको बता दिया है दोस्त। ऐसे में आपसे सवाल यह है हमारा कि क्या भारत को नाटो में किसी भी कीमत पर शामिल होना चाहिए दोस्तों? हाँ या ना हमें जवाब आप लोग ज़रूर दीजिएगा। देखते हैं भारत की जनता क्या कहती है। चलते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ़, जहाँ pakistan में आतंकी हमले का बहुत बड़ा खतरा यूनाइटेड किंगडम ने अपने नागरिकों के लिए जारी कर दिया है ट्रेवल एडवाइजरी। आखिर क्या है पूरा मामला बता दें। यूनाइटेड किंगडम यानी यूके की सरकार ने pakistan में आतंकवादी हमले की संभावित खतरे का हवाला देते हुए अपने नागरिकों के लिए ट्रेवल एडवाइजरी जारी कर दिया है। एरी न्यूज़ की रिपोर्ट के अनुसार विदेश मंत्रालय, राष्ट्रमंडल और विकास कार्यालय ने ब्रिटिश नागरिकों को किसी भी तरह के राजनीतिक प्रदर्शनों भीड़ भाड़ वाले इलाकों और सार्वजनिक कार्यक्रमों से बचने की सलाह दी। यूके की सरकार ने ब्रिटिश नागरिकों को Peshawar ring road, Bajaur, Mohmand, Khyber Tank, Bannu, Lakki, Marwa, Chitral, DI Khan, Swat, Buner, Lower Dir, Orakzai और अन्य क्षेत्रों सहित खैबर पख्तूनख्वा के अधिकांश क्षेत्रों की यात्रा करने से बचने की सलाह दे दी है। जी हाँ दोस्तों, pakistan में आतंकी हमलों के खतरे के बीच ब्रिटेन सरकार ने अपने नागरिकों को बलूचिस्तान के तटीय इलाकों और नियंत्रण रेखा की यात्रा न करने का निर्देश दिया है। जी हाँ दोस्तों, यानी ब्रिटेन ये मान चुका है कि pakistan में आतंकवादी हैं और pakistan में बड़ा ही आतंकी हमला होगा। चलते हैं दोस्तों अगली खबर की तरफ़, जहाँ पर मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ईसा ने प्रधानमंत्री मोदी जी से की मुलाकात। और इतना ही नहीं दोस्तों, अल्पसंख्यकों और भारत के हिंदुओं से जुड़ी बहुत बड़ा बयान दिया है दोस्तों। बता दें, मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा भारत दौरे पर हैं। उन्होंने दिल्ली में इंडिया इस्लामिक कल्चरल सेंटर के प्रोग्राम में मंगलवार यानी 11 जुलाई को कहा कि भारतीय मुस्लिमों को हिंदुस्तानी होने पर गर्व है। सऊदी के पूर्व न्याय मंत्री डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने बताया, भारत ने हिंदू बहुल राष्ट्र होने के बाद भी धर्मनिरपेक्ष संविधान को अपनाया। उन्होंने भारत के इतिहास और विविधता की सराहना करते हुए कहा कि विभिन्न संस्कृतियों में संवाद स्थापित करना समय की मांग है। डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने बताया कि सहनशीलता जीवन का हिस्सा बन गया है। उन्होंने कहा कि इस्लाम कल्चर, प्यार और संवाद के लिए खुला है। इस्लाम हमें सिखाता है कि हम जिससे मतभेद रखते हैं उसका भी सम्मान करें। इस दौरान प्रोग्राम में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए अजीत डोभाल भी मौजूद रहे। जी हाँ दोस्तों, डोभाल जी ने कहा कि भारत उन संस्कृतियों और धर्मों का मिलन केंद्र रहा है जो सदियों से सद्भाव के साथ सह अस्तित्व में है। देश में धार्मिक समूहों के बीच इस्लाम का अनूठा और महत्वपूर्ण गौरव का स्थान है। डोभाल ने कहा कि दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र और लोकतंत्रों की जननी के रूप में भारत अविश्वसनीय विविधता की भूमि है। उन्होंने कहा कि आपने यानी अल इस्सा ने बातचीत में हमारे अस्तित्व की मूलभूत विशेषता के रूप में विविधता का विस्तार से उल्लेख किया। भारत संस्कृतियों, धर्मों, भाषाओं और जातीयताओं का एक मिलन केंद्र रहा है जो सदियों से सद्भाव के साथ सह अस्तित्व में है। जी हाँ दोस्तों, बहरहाल अब आप समझ गए होंगे कि कुछ लोग जो है भारत के दोस्तों वो बाहर विदेशों में जाकर के भारत के लोकतंत्र पर उंगलियां उठाते हैं, लोकतंत्र पर सवाल खड़े करते हैं, भारत की केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश करते हैं। दोस्तों भारत को लेकर नेगेटिव बातें विदेशों में जाकर कहते हैं, लेकिन वही विदेशी भारत में आकर के भारत की रियलिटी की बात करते हैं, भारत में लोकतंत्र की बात बताते हैं और भारत को सबसे बड़ा जननी बताते हैं लोकतंत्र का। ऐसे में दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि भारतीय होने के नाते भारत के लोगों को विदेशों में जाकर के भारत की बुराई नहीं करनी चाहिए, चाहे कितनी भी बड़ी दिक्कत हो आप भारत में ही उसको सुलझाइए, ना कि विदेशों में जाकर के अपनी दिक्कतों को बताइए। ऐसे में आप समझ गए होंगे दोस्तों हम किसकी बात कर रहे हैं। अगर समझ गए तो comment में लिखकर जरूर बताइएगा और इनको thank you कहना बिल्कुल मत भूलिएगा मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव अब्दुल करीम को। जी हाँ, इतना ही नहीं, आपको बता दें ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी मिले हैं दोस्तों और कई मुद्दों पर उन्होंने चर्चाएं भी की। पीएमओ ने बताया कि पीएम नरेंद्र मोदी ने मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव से मुलाकात की। दोनों ने अंतर धार्मिक सद्भाव, शांति को आगे बढ़ाने और मानव प्रगति की दिशा में काम करने के विभिन्न पहलुओं पर भी व्यवहारिक चर्चाएं की। साथ ही साथ अगली खबर आपको बता दें जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी समान नागरिक संहिता पर असदुद्दीन ओवैसी का बहुत बड़ा और जहरीला बयान, बोला कि वो कह रहे हैं UCC से मुस्लिमों को सबक मिलेगा, लेकिन ये आम कानून पूरे देश के लिए अच्छा नहीं है। जी हां दोस्तों, इन्होंने इंग्लैंड, इजराइल और सिंगापुर का भी किया है जिक्र। आपको बता दें एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी UCC के विरोध में ट्वीट किया है। उन्होंने मंगलवार को कहा कि हर कोई कह रहा है कि UCC से मुस्लिमों को सबक मिलेगा, लेकिन ये आम कानून पूरे देश के लिए ही अच्छा नहीं है। जी हाँ, हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने समान नागरिक संहिता का जिक्र करते हुए कहा कि अगर UCC लागू किया गया तो मुस्लिमों से ज्यादा गैर मुसलमानों को नुकसान होगा। ये देश में हमारी पहचान मिटाने के लिए किया जा रहा है। ओवैसी ने इंग्लैंड का उदाहरण देते हुए कहा कि हमारे प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि देश में दो कानून नहीं हो सकते, लेकिन ब्रिटेन में स्कॉटिश और अंग्रेजी में दो कानून हैं और इससे इंग्लैंड कमजोर नहीं हुआ। वहीं श्रीलंका, इजराइल और सिंगापुर के अपने निजी कानून हैं। अब ऐसे में दोस्तों जिस प्रकार से यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर असदुद्दीन ओवैसी ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि गैर मुसलमानों को ही इससे सबसे बड़ी दिक्कत होगी, मुसलमान की तो बात ही छोड़ दीजिए। अगर आप भी मानते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी चाहते ही नहीं है कि ये UCC पूरे राज्य में, पूरे भारत में लागू हो, तो आखिर क्या चाहते हैं असदुद्दीन ओवैसी? दोस्तों comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आप भी मानते हैं जब पूरे देश में एक ही कानून होगा तो वही सबसे बड़ा उदाहरण होने वाला है लोकतंत्र और भारत के संविधान का। और इतनी छोटी सी बात इन नेताओं को समझ में आती दिखाई बिल्कुल नहीं दे रही है दोस्तों। इस पर आपकी जो भी राय हो comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। क्या आप भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सजेशन का दिल से समर्थन करते हैं कि UCC पूरे देश में लागू होना चाहिए? देखते हैं हमारी भारत की जनता क्या कहती है।
और दोस्तों आज जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर पर। चलते अगली खबर की तरफ, जहां ताइवान को दगा देकर China से समझौते पर समझौते कर रहा ये छोटा सा देश, टेंशन में आया ऑस्ट्रेलिया। बता दें प्रशांत महासागर के एक छोटे से देश सोलोमन द्वीप समूह ने अब China के साथ पुलिस समझौता किया है। इससे पहले सोलोमन द्वीप समूह China के साथ सुरक्षा समझौता कर चुका है। बड़ी बात यह है कि सोलोमन द्वीप समूह के चार साल पहले तक China नहीं बल्कि उसके सबसे बड़े दुश्मन ताइवान के साथ राजनयिक संबंध थे। तब सोलोमन द्वीप समूह ताइवान को एक स्वतंत्र देश के तौर पर मान्यता देता था, लेकिन पिछले चार साल में China और सोलोमन द्वीप समूह के संबंधों ने एक नया इतिहास लिखा है। China और सोलोमन द्वीप समूह ने अपने संबंधों को व्यापक रणनीतिक साझेदारी के तौर पर विकसित करने के लिए पुलिस सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर भी किए हैं। दोस्तों आपको बता दें इस समझौते से ऑस्ट्रेलिया की तगड़ी वाली नींद उड़ चुकी है। दी हाँ, साथ ही साथ अगली खबर आपको बता दें जहां इस पाकिस्तानी ने कह दिया है कि साल 2050 तक pakistan का नामो निशान ही मिट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और उसके पीछे सबसे बड़ी वजह क्या बताई आप भी जानकर हो जाएंगे हैरान। बता दें इस वक्त pakistan बेहद नाजुक स्थिति से गुजर रहा है। देश की माली स्थिति खराब है। देश की बिगड़ती अर्थव्यवस्था का सबसे ज्यादा असर वहां के रहने वाले आवाम पर पड़ रही है। pakistan में खराब आर्थिक स्थिति का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वहां रोजमर्रा की बेसिक चीजों के लिए लोगों को संघर्ष करना पड़ रहा है। हाल ही में पाकिस्तानी यूट्यूबर शोएब मलिक ने देश की आवाम से pakistan के आर्थिक हालात के बारे में राय जानने की कोशिश की। इस पर एक पाकिस्तानी शख्स ने कहा कि इस वक्त हर छोटे बच्चे के ऊपर लगभग एक लाख पैंतीस हजार का कर्ज है और मुझे लगता है कि साल 2050 तक pakistan का नामो निशान मिट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तानी यूट्यूबर ने एससीओ के बैठक का हवाला देते हुए आवाम से पूछा कि क्या भारत pakistan के बीच बिजनेस शुरू हो पाएगा। इस पर पाकिस्तानी शख्स ने कहा कि pakistan की हालत पहले से ही खराब है, हम जो दूसरे लोग कहते हैं वो करते हैं, हम लोग डिफॉल्ट होने के पीछे एक दूसरे पर इल्जाम देते हैं। pakistan की स्थिति का भारत के साथ तुलना करते हुए यूट्यूबर ने कहा कि भारत अपने मन मुताबिक शर्त बनाता है तो वहीं हम दूसरों के शर्तों पर काम करते हैं। बहरहाल दोस्तों, pakistan से जो लगातार अब खबरें आती हैं, लगता है कि pakistan की जनता अब जाग चुकी है और लगातार सही बातें करती नजर आ रही है दोस्तों कि pakistan का नामो निशान मिट जाएगा। अब पाकिस्तानी जनता को पता चल चुका है कि pakistan की जो सरकार है, जो जनता के वोटों से नहीं चुनी गई है, जबरदस्ती की सरकार है और वो किसी भी कीमत पर pakistan को डुबा कर रहेगी। चलते अगली खबर की तरफ, जहां बीआरआई के तहत लंबित बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में आएगी सबसे बड़ी तेजी। चीन और नेपाल ने जताई सहमति। जी हां दोस्तों, नेपाल और चीन ने मंगलवार को हिमालयी देश में बुनियादी ढांचे का निर्माण करने के लिए विवादास्पद बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत चीनी सरकार द्वारा घोषित की गई परियोजनाओं को तेजी से पूरा करने के लिए समझौता किया है। बता दें कि चीनी सरकार ने 2018 और 2019 में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत नेपाल में कई प्रोजेक्ट चालू करने का ऐलान किया था। यह समझौता नेपाल के नेशनल प्लानिंग कमीशन यानी एनपीसी के उपाध्यक्ष डॉक्टर मीन बहादुर श्रेष्ठ और चीन के National Development and Reform Commission के उपाध्यक्ष चोंग लियांग के बीच एक बैठक के दौरान हुआ था। जी हाँ, साथ ही साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां यूक्रेन पर मिसाइलों की बारिश करने वाले रूसी कमांडर की दिन दहाड़े हत्या, कुछ नहीं कर पा रहे putin. बता दें, यूक्रेन पर मिसाइलों की बारिश करने वाले एक रूसी सैन्य कमांडर की तड़के गोली मारकर हत्या कर दी गई है। ये सैन्य कमांडर कथित तौर पर यूक्रेन के ब्लैक लिस्ट में शामिल था। इस कमांडर ने काला सागर में एक रूसी परमाणु पनडुब्बी की कमान भी संभाली थी। इसी पनडुब्बी के जरिए यूक्रेन पर सैकड़ों मिसाइलें दागी गई थी। इसी रूसी सैन्य कमांडर की पहचान बयालीस साल के स्टेनिस्लाव रजिस्की के रूप में हुई है। रशिया की शीर्ष जांच एजेंसी ने कहा है कि स्टेनिस्लाव रजिस्की को सोमवार तड़के दक्षिणी शहर क्रॉसडार में गोली मार दी गई। इस हत्या के पीछे यूक्रेन का हाथ होने की आशंका जताई जा रही है। जी हाँ, लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि putin की सुरक्षा एजेंसियां कुछ नहीं कर पा रही हैं, फेल होती दिखाई दे रही है। इतना ही नहीं, आपको बता दें, बगावत के बाद putin और प्रिगोजिन के बीच हुई थी बड़ी मीटिंग। वैगनर लड़ाकों के मंसूबों पर फिर उठे हैं सवाल। दोस्तों, प्राइवेट आर्मी ग्रुप वैगनर के रशिया में विद्रोह को लेकर बहुत बड़ी जानकारी सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर putin ने इस बगावत के कुछ दिनों बाद उसके प्रमुख येवगेनी प्रिगोजिन से मुलाकात की थी। रूसी राष्ट्रपति कार्यालय क्रेमलिन के प्रवक्ता ने सोमवार को इसकी पुष्टि की। क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि तीन घंटे की बैठक उनतीस जून को हुई। इसमें प्रिगोजिन की ओर से स्थापित सैन्य समूह के कमांडर भी शामिल थे। वैगनर के भाड़े के सैनिकों ने यूक्रेन में रूसी सैनिकों के साथ लड़ाई लड़ी। प्रिगोजिन का रशिया के शीर्ष सैन्य अधिकारियों के साथ लंबे समय से संघर्ष चल रहा है, जिसका नतीजा 24 जून को सशस्त्र विद्रोह में सामने आया। जी हां दोस्तों, प्रिगोजिन ने बेलारूस में उसके निर्वासन के लिए हुए एक समझौते के बाद विद्रोह खत्म कर दिया था। बगावत के बाद putin ने प्रिगोजिन को पीठ में छुरा घोंपने वाला गद्दार तक करार दिया था। जी हां दोस्तों, putin के साथ आमने सामने की मुलाकात की पुष्टि ने भाड़े की सेना के प्रमुख को लेकर अनिश्चितताओं में और इजाफा कर दिया है। साथ ही साथ इतना ही नहीं, आपको बता दें, टूटने की तरफ बढ़ रहा है pakistan का सत्ताधारी गठबंधन। पीडीएम में मिल रहे मतभेद के बड़े संकेत। जी हां, pakistan में अगले चुनाव की चर्चा तेज होती ही सत्ताधारी गठबंधन pakistan डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी पीडीएम में मतभेद के संकेत मिलने लगे हैं। इसकी ताजा मिसाल गठबंधन में शामिल तीसरे सबसे बड़े दल जमात उलेमाए इस्लाम फजलूर जेयूआई की सार्वजनिक रूप से जताई गई नाराजगी है। कुछ खबरों में बताया गया है कि पीडीएम में शामिल कुछ दल चुनाव में अलग से मैदान में उतरने पर विचार कर रहे हैं। जेयूआईएफ के प्रमुख मौलाना फजलूर रहमान ने हाल में दुबई में हुई pakistan मुस्लिम लीग नवाज की बैठक को लेकर अपना कड़ा ऐतराज जताया है। रहमान पीडीएम ने के भी अध्यक्ष हैं। उन्होंने कहा कि दुबई में ऐसी बैठकें आयोजित करने के पहले पीएमएलएन को गठबंधन में शामिल सभी दलों को भरोसे में लेना चाहिए था। दुबई की बैठक में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के अलावा पीएमएलएन के सभी बड़े नेता शामिल हुए थे। इस बैठक के लिए पार्टी सुप्रीमो नवाज़ शरीफ लंदन से दुबई आए थे। इसके पहले शहबाज शरीफ ने लंदन जाकर अपने बड़े भाई से विचार विमर्श किया था। बताया जाता है कि दुबई की बैठक में अगले आम चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति तैयार की गई। सूत्रों के मुताबिक फजलुर रहमान इस बात से ज़्यादा नाराज़ हैं कि पीएमएलएन ने pakistan पीपुल्स पार्टी के नेताओं को राय मशवरे के लिए दुबई बुलाया, जबकि उन्हें इस बारे में कोई सूचना नहीं दी गई। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर की बात करें जहाँ क्या फिर जेल जाएँगे imran khan, बड़बोलापन पड़ गया भारी, चुनाव आयोग ने निकाला गैर जमानती वारंट। बता दें pakistan के निर्वाचन आयोग यानी ईसीपी ने मंगलवार को अवमानना के एक मामले में पूर्व प्रधानमंत्री imran khan के खिलाफ गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट जारी किया। ईसीपी ने समान अपराध के लिए पूर्व सूचना और प्रसारण मंत्री फवाद चौधरी के खिलाफ भी गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट जारी किया। ईसीपी ने पिछले साल पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के प्रमुख खान और पार्टी के पूर्व नेताओं चौधरी तथा असद उमर के खिलाफ ईसीपी और मुख्य निर्वाचन आयुक्त के खिलाफ कथित तौर पर अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करने के लिए अवमानना कार्यवाही शुरू की थी। जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं अगली बड़ी खबर की, जहाँ भारत ने China को घेरने के लिए बनाया फुल प्रूफ प्लान। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कि फ्रांस दौरे पर होने जा रही है सबसे बड़ी डील। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी गुरुवार यानी तेरह जुलाई को फ्रांस की राजधानी पेरिस पहुँच रहे हैं। दो दिवसीय दौरा कई मायनों में खास रहने वाला है। प्रधानमंत्री मोदी जी चौदह जुलाई को पेरिस में होने वाली बेस्टिल डे परेड में विशिष्ट अतिथि के रूप में शामिल होंगे। ये दूसरा मौका होगा जब फ्रांस ने किसी भारतीय नेता को इस कार्यक्रम में गेस्ट ऑफ़ ऑनर बनाया है। PM Modi के फ्रांस दौरे के दौरान 26 राफेल विमान और तीन स्कॉर्पियन पनडुब्बियों की खरीद को लेकर डील होनी है। इंडियन नेवी के लिहाज से भी ये डील काफ़ी अहम होने वाली है, क्योंकि उसे इसकी सख्त आवश्यकता है। फ्रांस और भारत के बीच दोस्ती काफ़ी गहरी है। इस पिछले 25 वर्षों में फ्रांस भारत को एयरक्राफ्ट से लेकर सबमरीन तक अलग अलग तरह के रक्षा उत्पादन बेचने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है। इस दौरे के 26 राफेल लड़ाकू विमानों को लेकर डील होने वाली है। आईएनएस विक्रांत को लड़ाकू विमानों से लैस करने के मकसद से ये डील काफ़ी अहम होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को फ्रांस यात्रा के लिए all the best and happy journey भारी मात्रा में कहिएगा दोस्तों। साथ ही साथ अगली खबर की बात करें जहाँ कूनो नेशनल पार्क में नर चीता तेजस की हुई मौत, गर्दन पर मिले चोट के निशान, जाँच शुरू। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के श्योपुर ज़िले में स्थित कूनो नेशनल पार्क से एक बार फिर बुरी खबर सामने आई है। कूनो में एक और नर चीते की मौत की बहुत बड़ी खबर आई है। बताया जा रहा है कि जिस चीते की मौत हुई है उसका नाम तेजस है। मॉनिटरिंग टीम को तेजस की गर्दन के ऊपर हिस्से में चोट के निशान दिखे थे, जिसके बाद इस बात की जानकारी तुरंत पालपुर मुख्यालय स्थित प्राणी को दी गई। जानकारी के बाद कूनो पहुँची पालपुर टीम ने तेजस का चेकअप किया, जहाँ उन्होंने गर्दन के ऊपर मिले चोट के निशानों को गंभीर पाया। डॉक्टरों की टीम तेजस का इलाज करने के लिए तेजस को बेहोश किया। जी हाँ दोस्तों।
वैसे में लगातार चीतों का मरना, क्या कहीं ये एनवायरमेंट, क्या ये कहीं ये वातावरण दोस्तों इन चीतों के लिए अनुकूल पड़ता दिखाई नहीं दे रहा या फिर कोई और बड़ा कारण हो? क्या लगता है दोस्तों आपको क्या हो सकता है बड़ा कारण, बताइएगा जरूर। साथ ही साथ एक और खबर की बात करें जहां इस बार नहीं होंगी वे तीन गलतियां, इसरो चीफ एस सोमनाथ ने बताया चंद्रयान तीन का पूरा प्लान। जी हां दोस्तों, अपना चंद्रयान चांद को छूने के लिए तैयार है। चंद्रयान तीन को चौदह जुलाई यानी कल लॉन्च करने की तैयारियां मुकम्मल है। इस बार चंद्रयान चांद पर लैंडिंग से ठीक पहले के दहशत के पंद्रह मिनट को मात देने के लिए तैयार है। चार साल पहले चंद्रयान दो के लैंडर की क्रैश लैंडिंग से चांद को छूने का सपना अधूरा रह गया था, लेकिन इस बार कोई कसर नहीं रहने वाला। आखिर इसरो को इस बार क्यों इतना भरोसा? खुद इसरो चीफ एस सोमनाथ ने बताया है कि अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स को दिए इंटरव्यू में इसरो चीफ ने बताया कि चंद्रयान तीन की डिजाइन असफलताओं पर आधारित है, जबकि चंद्रयान दो सक्सेस बेस्ड था। उन्होंने बताया कि पिछली बार की तीन बड़ी गलतियों को इस बार सुधारा गया है। ऐसे में दोस्तों चंद्रयान तीन के लॉन्चिंग के लिए अपने इस इसरो मिशन के लिए इसरो के चीफ को ऑल द बेस्ट जरूर कहिएगा। आप लोग PM Modi जी को भी ऑल द बेस्ट जरूर कह दीजिएगा। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ईडी मामले में खुशी मना रहे विपक्ष पर बरसे गृह मंत्री amit shah जी, कहा भ्रमित हैं ये लोग। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के प्रमुख संजय कुमार मिश्रा के कार्यकाल बढ़ाने वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर खुशी जता रहे विपक्षी नेताओं पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि वे विभिन्न कारणों से भ्रमित हो रहे हैं। गृह मंत्री amit shah ने ट्वीट करके कहा है कि ये महत्वपूर्ण नहीं है कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी का निदेशक कौन है, क्योंकि जो कोई भी इस पद पर होगा वो विकास विरोधी मानसिकता रखने वाले परिवारवादियों के बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार पर नजर रखे बनाएगा। साथ ही शीर्ष अदालत ने केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम दो हज़ार इक्कीस में संशोधन को बरकरार रखा है, जिसके तहत सरकार सीबीआई और ईडी प्रमुखों को अधिकतम पांच साल का कार्यकाल दे सकती है। जी हाँ, ऐसे में दोस्तों ये थे तो कि सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी, थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। और यहाँ तक।